Sindhurakshak पनडुब्बी से दो शव निकाले गए हैं। अब भी 16 शव ऐसे हैं जिनके बारे में कोई जानकारी नहीं है। मंगलवार की रात Mumbai में sindhurakshak पनडुब्बी में आग लग गई थी। पहले विस्फोट हुआ, फिर आग लग गई और उसके बाद sindhurakshak पनडुब्बी जो थी वो पानी के अंदर चली गई। ऊपरी हिस्सा ही दिखाई दे रहा था और 18 नौसैनिक उसमें सवार थे। अब बताया जा रहा है कि दो शव निकाले गए हैं। गोताखोरों की तरफ से लगातार कोशिश की जा रही थी कि जो 18 नौसैनिक है उनको बाहर निकाला जाए, लेकिन अब खबर ये आ रही है कि दो शवों को बाहर निकाल लिया गया है। गोताखोरों को दो शवों को बाहर निकालने में कामयाबी मिल गई है और लगातार इस ऑपरेशन को अंजाम भी दिया जा रहा था और ये बताया जा रहा है कि और आज navy की तरफ से भी इस मामले में ऑफिशियल बयान आने वाला है। ये खबर भी लगातार आ रही थी कि navy की आज कोई ऑफिशियल बयान इस घटना के बाद जारी कर सकती है। और sindhurakshak से दो शव निकाले गए हैं। बड़ा अपडेट इस मामले में ये है। और लगातार जो ये नौसैनिक थे, जो 18 नौसैनिक थे, उनके घर वाले लगातार परेशान थे क्योंकि उनको कोई स्पष्ट जानकारी नहीं दी जा रही थी। लेकिन अब दो नौसैनिकों के शव निकाल लिए गए हैं INS Sindhurakshak से। sindhurakshak पनडुब्बी जो कि मंगलवार की रात विस्फोट के बाद आग लग गई और उसके बाद वो समुद्र के अंदर समा गई थी, केवल ऊपरी हिस्सा दिखाई दिया। और ढाई महीने पहले ही sindhurakshak अपग्रेड होकर भारत लौटी थी रशिया से और उसके बाद फिर इस तरह की दिक्कत sindhurakshak में हुई, बैटरी में दिक्कत बताई जा रही थी। और अब खबर ये आ रही है कि दो नौसैनिकों के शव निकाल लिए गए हैं। अभी भी 16 नौसैनिक जो हैं वो अभी भी लापता हैं। सोलह, सोलह जो शव है अभी बाहर निकाले जाने बाकी हैं, लेकिन बड़ा अपडेट यही है कि दो शव बाहर निकाल लिए गए हैं। sindhurakshak में हादसे के वक्त 18 नौसैनिक इसमें थे, 18 नौसैनिक सवार थे कि तभी अचानक हादसा हो गया और लगातार इस ऑपरेशन को अंजाम दिया जा रहा था। लगातार नौसैनिक नौसेना के गोताखोर जुटे हुए थे। जो अंदर INS Sindhurakshak में जो नौसैनिक सवार थे उनको बाहर निकालने की कोशिश लगातार हो रही थी और जो लापता दो नौसैनिकों के शव निकाल लिए गए हैं। अभी भी 16 शव निकाले जाने बाकी हैं। ये देखिए मंगलवार की तस्वीर आप देख रहे हैं, जिस वक्त विस्फोट के बाद अचानक से आग लग गई थी और दूर दूर से आग की लपटें देखी गई थी और अभी भी 16 नौसैनिकों का कोई अता पता नहीं है, उनके शव निकाले जाने बाकी।